नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि स्वर Yoga स्टार्ट करने से पहले हम किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमारी स्वर योग की जर्नी आसान रहे। पहले आपको आसन जैसे कि पद्मासन, वज्रासन, इसके बाद कुछ प्राणायाम। आपको प्राणायाम की शुरुआत अनुलोम विलोम से करनी चाहिए और उसके बाद कुछ शोधन क्रिया जैसे कि जलनीति और कुंजल क्रिया का अभ्यास करना चाहिए, जिससे आपका शरीर स्वस्थ रहे और जिससे आपकी स्वर Yoga की जर्नी आसानी से आगे बढ़ती रहे। यदि आपको पाचन, श्वास या नाक से संबंधित कोई समस्या है तो स्वर योग अभ्यास करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, इसलिए इन समस्याओं को समाधान पहले ही कर लें। स्वर योग में सबसे महत्वपूर्ण है आपका ध्यान और प्राणायाम। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ध्यान से क्या होगा, आप अपने आप के मन को स्थिर कर सकते हो और प्राणायाम से आप अपनी सांसों को अच्छी तरह से समझ सकते हो और उनको कंट्रोल कर सकते हो। और स्वर योग में आपको नियमित अभ्यास बहुत महत्वपूर्ण है। आपका आहार संतुलित, पौष्टिक और शुद्ध होना चाहिए। आपको ना तो बहुत अधिक खाना चाहिए, ना ही बहुत कम खाना चाहिए। आपको उतना ही खाना चाहिए जितना आपके शरीर के लिए आवश्यक है। आपको वो खाना खाना चाहिए जो कम से कम समय में अच्छी तरह से आसानी से पच जाए। आपको पर्याप्त नींद की आवश्यकता है। आपको छः से सात घंटे की नींद लेनी चाहिए, ना आपको कम और ना ज़्यादा नींद लेनी चाहिए। ये दो स्वर योग का लक्ष्य क्या है? स्वर योग का लक्ष्य सिद्धियाँ या अलौकिक शक्ति प्राप्त करना नहीं है। इसका मुख्य लक्ष्य अपनी चेतना को ऊंचा उठाना है, ताकि सांसारिक अनुभवों से परे जाकर मानव जीवन की गहराइयों को समझ सकें और उसका क्या वास्तविक मतलब है उसको जान सकें। धन्यवाद। हम आपकी स्वर Yoga की जर्नी में स्टेप बाय स्टेप गाइड करने का प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप के लिए आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching. Please like and subscribe and share it.